नमस्कार मित्रों, हिंदू धर्म में और धर्म शास्त्रों में और आयुर्वेद में बहुत सारी जानकारी भोजन संबंधी प्राप्त होती है। किस दिन किस वार पर हमें क्या खाना चाहिए, किस तिथि पर हमें क्या खाना चाहिए और किस महीने में किन चीज़ों को खाना चाहिए और किन चीज़ों को नहीं खाना चाहिए। ऐसे ही माघ मास पवित्र मधुसूदन भगवान की उपासना का महीना, जिसमें स्नान दान और व्रत का बहुत महत्व है, उसी में हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए खाने पीने से रिलेटेड। तो हमें क्या खाना चाहिए इस महीने में और क्या नहीं खाना चाहिए। तो मित्रों, इस महीने में मूली और नहीं खानी चाहिए, धनिया नहीं खाना चाहिए, ना ही इस महीने में बैंगन की सब्जी खानी चाहिए, ना ही प्याज लहसुन का प्रयोग इस महीने में करना चाहिए। तो इस महीने में क्या खा सकते हैं यह भी शास्त्रों में लिखा हुआ है। इस महीने में खिचड़ी और घी खाना सबसे अच्छा बताया गया है। साथ ही इस महीने में तिल खाना, गुड़ खाना भी बहुत अच्छा है। तिल और गुड़ से बनी हुई कोई भी वस्तु आप इस महीने में खा सकते हैं। तो मित्रों, माघ महीने में आप इन सब बातों का ध्यान रखें तो आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और धर्म का भी पालन हो जाएगा। वैज्ञानिक दृष्टि से भी इन चीज़ों का महत्व इस महीने में बताया गया है।
तो फ्रेंड्स, माघ महीने में मूली, धनिया, बैंगन और प्याज लहसुन के सेवन से बचना चाहिए और इस महीने में ज़्यादातर खिचड़ी, घी का प्रयोग करना चाहिए और साथ में तिल और गुड़ से बनी हुई स्वीट्स आप खा सकते हैं। अगर मित्रों आपको यह जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी करें। कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखें।